नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। Khas Khabar की शुरुआत करते हैं। इंडोनेशिया में बड़ा विमान हादसा हो गया है। विमान ने शनिवार को जकार्ता से उड़ान भरी थी, जिसके बाद वह क्रैश हो गया। इस विमान में 12 क्रू मेंबर समेत कुल बासठ यात्री सवार थे। अब विमान दुर्घटना स्थल पर शरीर के अंग पाए गए हैं। अधिकारियों ने भी इसकी पुष्टि कर दी है। परिवहन मंत्री बुदी करिया सुमाड़ी के मुताबिक श्रीविजय एयरलाइंस की उड़ान एस जे एक सौ बयासी को दो बज के छत्तीस मिनट पर उड़ान भरने से पहले एक घंटे की देरी हुई थी। पायलट ने जब एयर ट्रैफिक कंट्रोल के साथ संपर्क किया, उसके चार मिनट बाद Boeing सात सौ सत्तावन पाँच सौ रडार से गायब हो गया था। पायलट ने हवाई यातायात नियंत्रण के लिए उनतीस हज़ार फीट की ऊंचाई से संपर्क किया था। एयरलाइंस ने एक बयान में कहा है कि विमान इंडोनेशिया बोर्नियो द्वीप पर पश्चिम कालीमंतन प्रांत की राजधानी जकार्ता से 90 मिनट की उड़ान पर था। विमान ने विमान में 50 यात्री और 12 क्रू मेंबर, ये सभी इंडोनेशियाई नागरिक थे, जिसमें एक अन्य यात्रा के लिए छह अतिरिक्त चालक दल शामिल थे। सुमाड़ी ने कहा है कि चार जंगी जहाज़ों समेत एक दर्जन जहाज़ों के साथ लंकांग द्वीप, लाकी द्वीप और जकार्ता के उत्तर में हजार द्वीप श्रृंखला के हिस्से के बीच बचाव अभियान जारी है। National search and rescue agency के deputy head of operation and Ready Bambang Surya Aji ने कहा कि बचाव दल ने विमान के मलबे और कपड़ों को इकट्ठा किया जो मछुआरे को मिले थे। आगे की जांच के लिए वस्तुओं को राष्ट्रीय परिवहन सुरक्षा समिति को सौंप दिया गया है। क्रैश हुए विमान में 12 क्रू मेंबर के साथ 50 यात्री सवार थे। इनमें सात बच्चे और तीन नवजात शामिल हैं। इंडोनेशिया के एयरफोर्स के चीफ ऑफ स्टाफ के असिस्टेंट हेनरी ने कहा है कि मुझे भरोसा है कि हम विमान ढूंढ लेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक विमान 26 साल पुराना था। हालांकि Sriwijaya एयरलाइंस का कहना है कि विमान ठीक स्थिति में था। Sriwijaya एयरलाइंस इंडोनेशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया दोनों में ही अपनी सेवाएं देती है। इंडोनेशिया में यह कोई पहला हादसा नहीं है। इससे पहले 2018 के अक्टूबर में इंडोनेशिया में बड़ा विमान हादसा हुआ था। लायन एयर फ्लाइट उड़ान भरने के 12 मिनट बाद समंदर में गिर गई थी। हादसे में एक सौ नवासी लोग मारे गए थे। फिलहाल Khas Khabar में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।